Good morning students. Myself Dr. Monika Dakshene, Associate Professor, Government College Kota. Students, amino acids, peptides, proteins and nucleic acids में हम जो है फ़िलहाल अमीनो एसिड्स के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो अमीनो एसिड्स के हमने structure, classification, methods of preparation और chemical and physical properties already हम डिस्कस कर चुके हैं। अब इसमें जो एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि जैसा कि हमको पता है कि अमीनो एसिड्स के अंदर आ, आ, अमीनो ग्रुप और कार्बोक्सिलिक ग्रुप दोनों पाए जाते हैं। तो इस वजह से जो है इनके अमीनो ग्रुप के अमीनो समूह की वजह से तो क्षारीय प्रकृति होनी मतलब होनी चाहिए और कार्बोक्सिलिक ग्रुप की वजह से जो है इसकी अम्लीय प्रकृति होनी चाहिए। तो आज जो हम डिस्कस करेंगे वो हम डिस्कस करेंगे ज्विटर आयन के बारे में। ज्विटर आयन का जिक्र हम प्रीवियस लेक्चर में भी कर चुके हैं। तो आज हमें ये समझना होगा कि अमीनो एसिड्स जो हैं उसमें एक अमीनो ग्रुप होता है और दूसरा जो है वो कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है। तो अमीनो ग्रुप के जो है अमीनो ग्रुप की वजह से तो क्या होगा, इसमें बेसिक प्रॉपर्टीज होंगी तथा कार्बोक्सिलिक ग्रुप की वजह से इसमें जो एसिडिक प्रॉपर्टीज होने के कारण क्या होता है, इनमें जो है एक इंटरनल रिएक्शन चलती है। इन दोनों की वजह से क्या होता है कि इनके अंदर एक इंटरनल रिएक्शन या एक अंतःक्रिया इनके अंदर चलती है, जिसकी वजह से एक इंटरनल सॉल्ट का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, एक इंटरनल सॉल्ट का फॉर्मेशन होता है। जैसे जैसे मान लीजिए आपने देखा कि भी R C H C O O H और ये एन एच टू, ये अपना है अल्फा अमीनो एसिड। तो ये जो है इसको हम ये इस फॉर्म में R C H R C H C O O negative ion और ये क्या होगा एन एच थ्री और इस पे ये पॉजिटिव चार्ज।
तो क्या होता है कि यही कारण है कि जो अमीनो एसिड्स की जो प्रॉपर्टीज होती हैं वो सैचुरेटेड अमीनो एसिड तथा सैचुरेटेड कार्बोक्सिलिक एसिड्स की तुलना में इसके जो है सॉल्ट से अधिक जो है ये समानता रखते हैं, क्योंकि ये इस, ये फॉर्म जो है इस फॉर्म में भी ये रहती है। इसलिए क्या होता है कि बजाय ये कि ये जो है अमीनो एसिड, ये जो है कार्बोक्सिलिक ग्रुप की वजह से कार्बोक्सिलिक ग्रुप और जो है अमीनो ग्रुप से ज़्यादा ये जो उनके सॉल्ट है उससे ज़्यादा ये सिमिलैरिटी शो करती है। तो अंतःक्रिया के द्वारा प्राप्त इन लवणों में क्या हो जाता है कि दो पोल्स उत्पन्न हो जाते हैं, दो पोल्स जो हैं इसमें बन जाते हैं। तो इसलिए इसको जो है हम डाइपोलर आयन, ये आपको दिखाई भी दे रहा है यहाँ पे इस स्ट्रक्चर में, इसको हम डाइपोलर आयन या हम इसको ज्विटर आयन या हम इसको एम्फोलाइट आयन भी कहते हैं, एम्फोलाइट आयन भी कहते हैं। अब अमीनो एसिड्स में क्या होता है कि इनका डाइपोलर स्ट्रक्चर है की उपस्थिति के कारण क्या होता है कि इनमें जो है कुछ आ, इनकी जो प्रॉपर्टीज हैं उनको हम जस्टिफाई कर सकते हैं, जैसे कि एलिफेटिक अमीन तथा कार्बोक्सिलिक ग्रुप जो है, एलिफेटिक अमीन या कार्बोक्सिलिक यौगिक, कार्बोक्सिलिक कंपाउंड्स जो हैं उनके जो है कम मेल्टिंग पॉइंट तथा कम बॉइलिंग पॉइंट वाले ये जो है वाष्पशील यौगिक होते हैं। इनका जो है लेस होते हैं melting point and boiling point, और ये जो है कैसे वोलेट कम मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट वाले ये वोलेटाइल यौगिक होते हैं। अब जब कि अमीनो एसिड्स जो हैं एक वोलेटाइल क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं तो हाई टेम्परेचर के ऊपर ये डिकम्पो ये डिकम्पोज होके और ये है ये मेल्टेड फॉर्म में रहते हैं या फ्यूज्ड फॉर्म में रहते हैं। ठीक है, तो एक तो पॉइंट हुआ कि जब इनको हाई टेम्परेचर दिया जाएगा तो ये क्या हाई टेम्परेचर के ऊपर ये डिकम्पोज हो जाते हैं, डिकम्पोज हो जाते हैं और डिकम्पोज होके ये फ्यूज्ड फॉर्म में ये रहते हैं। अब इसके बाद जो हमारा सेकंड पॉइंट है वो ये है कि अमीनो एसिड्स के सॉल्यूशन का डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो होता है, डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट की जो वैल्यूज़ होती हैं वो इनकी हाई होती हैं। इनके जो है डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान जो होता है वो हाई होता है। इसके बाद इनके जो थर्ड पॉइंट है, इनके जो डाइपोल मोमेंट्स होते हैं, डाइपोल मोमेंट, डाइपोल मोमेंट की वैल्यूज़ भी जो है इनकी वो हाई होती हैं। अब क्या होता है कि अमीनो एसिड्स की एसिडिटी और बेसिसिटी का मान जो है कंपैरेटिवली कम होता है। फोर्थ पॉइंट क्या है, अमीनो एसिड्स की एसिडिटी और बेसिसिटी का मान जो है वो कंपैरेटिवली कम होता है। जैसे कि क्या होता है कि जो एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड्स के लिए, यानी एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक, कार्बोक्सिलिक एसिड्स के लिए जो पीके, जो इनका, आ, के के मान होते हैं, के की वैल्यूज जो होती हैं वो ten raise to the power five, uh, range की होती हैं, ठीक है। जबकि, अ, जो, अ, अमीनो एसिड्स के लिए जो है, अमीनो एसिड्स के लिए क्या होता है, इसकी ये वैल्यूज जो है ये टेन की पावर माइनस टेन की रेंज की होती हैं। और जो, अ, एलिफेटिक प्राइमरी अमीन्स के लिए जो है, ये एलिफेटिक प्राइमरी अमीन्स के लिए जो ये वैल्यूज होती हैं ये ten raise to power minus twelve range की होती हैं। तो अब क्या है, नेक्स्ट जो है इसमें बात आती है कि अमीनो एसिड्स जो हैं वो जल में तो विलय होते हैं, अमीनो एसिड्स जो हैं वो सॉल्यूबल इन वाटर और जो है, अ, जो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स होते हैं, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में ये इनसॉल्यूबल होते हैं या फिर स्पेरिंगली सॉल्यूबल होते हैं। अब इनके क्या होता है कि इनकी स्पेक्ट्रो, अ, इनकी स्पेक्ट्रल प्रॉपर्टीज के आधार पर, ये देखा गया कि जब इनकी स्पेक्ट्रल प्रॉपर्टीज इनकी स्टडी की गई तो उनमें देखा गया कि इनमें जो है फ्री NH2 और फ्री COOH group नहीं होता, not available. ठीक है, तो ये फ्री इनके अंदर जो है अमीनो और कार्बोक्सिलिक ग्रुप नहीं होता, तो इससे क्या होता है कि तो इसलिए इन प्रॉपर्टीज से ये एक निष्कर्ष निकलता है कि अमीनो एसिड्स में अमीनो तथा कार्बोक्सिलिक ग्रुप के स्थान पर, मतलब कि या तो अमीनो एसिड्स और कार्बोक्सिलिक ग्रुप के स्थान पर इनमें जो है जो ज्विटर आयन जो है, जो इनकी जो इंटरनल रिएक्शन के द्वारा जो ज्विटर आयन फॉर्म होता है उसके जो है पाए जाने की संभावना, आंतरिक क्रिया द्वारा बने जो द्विआवेशित आयन जो है उसके पाए जाने की संभावना जो है वो अधिक होती है, मतलब ज्विटर आयन के प्रेजेंट होने की संभावना अधिक होती है। तो जो ये जो ज्विटर आयन का स्ट्रक्चर अपन ऊपर भी हमने देखा, तो वो स्ट्रक्चर जो है वो ये प्रदर्शित करता है कि अमीनो एसिड्स का जो ज्विटर आयन है, देखिए एक बार फिर देखो ज्विटर आयन को, H three N positive C H C O O और ये नेगेटिव आयन, ये आर। तो ज्विटर आयन में क्या होता है, ये ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ये क्या बताता है कि जो एसिडिक प्रॉपर्टी है अमीनो एसिड्स की, वो एसिडिक प्रॉपर्टी जो है वो NH3 group के कारण है, इस ग्रुप की वजह से है। देखिए उल्टा हो रहा है इसमें, ना कि COH की वजह से। और जो बेसिक प्रॉपर्टी है वो किसकी वजह से हो रही है, वो है COO negative ion की, इस, इस आयन की वजह से, ना कि अमीनो ग्रुप की वजह से। तो यहाँ पर ये आपको समझने की बात है कि एसिडिक प्रॉपर्टी के लिए रिस्पॉन्सिबल NH3 plus जो ग्रुप है वो ये आयन रिस्पॉन्सिबल है, और बेसिक प्रॉपर्टी के लिए जो है COO negative ion responsible है। अब जो है इनका जो है एसिड के समान बिहेवियर, तो एसिड के समान बिहेवियर में क्या होता है कि NH3 CH2 COO negative plus H2O, ये N H two C H two C O O negative plus H three O positive ion. ये तो एसिड के समान बिहेवियर है। और बेस के समान बिहेवियर कैसे होगा कि जैसे N H three positive C H two C O O negative plus H two O, तो ये जो है क्या हो सकता है कि N H three C H two C O O H plus O H negative ion. तो ये जो है बेसिस के समान व्यवहार हो सकता है। अब यहाँ पर जो है एक ध्यान देने वाली एक बात यहाँ पर यह है कि अगर किसी अमीनो एसिड में अगर एन एच थ्री पॉजिटिव और सी ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है तो दोनों ग्रुप्स के मध्य जो है प्रोटॉन जो है उसको देने का एक प्रोटॉन्स देने का एक कंपटीशन उनमें जो है वो एक प्रतिद्वंदता उनके अंदर होगी। तो क्या होगा कि जब जैसे एन एच थ्री ग्रुप है और सी ओ एच ग्रुप जो है तो ये जो है दोनों ही जो है प्रोटॉन जो है वो देना चाहेंगे, तो प्रोटॉन जो है सी ओ एच ग्रुप जो है प्रोटॉन्स रिलीज करेगा, ना कि एन एच थ्री ग्रुप। ठीक है, तो अमीनो एसिड्स में डिफरेंट डिफरेंट मीडियम्स में डिफरेंट डिफरेंट बिहेवियर जो है ये, अ, शो करते हैं। अलग-अलग मीडियम्स में जो है ये अलग-अलग व्यवहार जो है दिखाते हैं। तो एसिडिक मीडियम में क्या होता है कि अमीनो एसिड्स जो हैं, देखिए एसिडिक मीडियम में तो क्या होता है, अमीनो एसिड्स जो है वो बेसिस की तरह से व्यवहार करते हैं, है ना, और वीक एसिड होते हैं। आ रही बात समझ में कि अमीनो एसिड जो है वो डिफरेंट डिफरेंट मीडियम में डिफरेंट डिफरेंट बिहेवियर, अ, प्रदर्शित करते हैं। तो जब एसिडिक मीडियम होता है तो वो बेस की तरह से बिहेव करते हैं और वीक एसिड होते हैं। जैसे N H three positive C H two C O O negative ion plus H three O positive H C L की प्रेजेंस में H three N positive C H two C O O H plus H two O. तब इसमें क्या है, ये जो है स्ट्रॉन्ग बेस स्ट्रॉन्ग एसिड और ये वीक एसिड और ये क्या होगा, वीक बेस। तो स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम में अमीनो एसिड जो हैं, स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम में अमीनो एसिड जो हैं वो वीक बेस देते हैं। ठीक है, अब ये देखिए आप कि H three N positive, C H two, C O O negative plus O H negative, ये जो है H two N C H two C O O negative plus H two O. अब इसमें क्या है कि ये स्ट्रॉन्ग एसिड, स्ट्रॉन्ग बेस, ये वीक बेस और ये वीक एसिड। तो अमीनो एसिड्स के क्या होता है, अब अमीनो एसिड्स का जब हम जलीय विलयन में जो है वो निम्नलिखित जो है हम अब आपको दिखाएंगे कि जो है ये तीन जो है आयंस में जो है एक इक्विलिब्रियम मेंटेन्ड रहता है। कैसे कि H three N positive, C H two, C O H, ये है O H negative, H three N, C H two, ये हो गया पॉजिटिव और ये हो गया सी ओ ओ नेगेटिव और फिर ये ओ एच नेगेटिव और H two N, C H two, C O O negative. तो क्या हुआ, ये फर्स्ट टाइप हुई, इसमें से ये एच पॉजिटिव और यहाँ पर भी ये एच पॉजिटिव। तो क्या है, एक फर्स्ट टाइप, ये फिर सेकंड और ये थर्ड टाइप। ये तीन तरह का जो है तीन आयंस के बीच में जो है इसमें जो है एक इक्विलिब्रियम जो है वो मेंटेन रहता है। तो अब क्या होता है कि ये जो तीनों जो टाइप्स हैं इनमें जो इक्विलिब्रियम होने के कारण क्या होता है कि अमीनो एसिड्स जो हैं वो अमीनो समूह, कार्बोक्सिलिक समूह की जो है कैरेक्टरिस्टिक जो रिएक्शंस होती हैं वो देती हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल कि जैसे थर्ड आयन जो है इसको देखिए आप, थर्ड आयन में क्या है कि फ्री कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है, ठीक है, थर्ड आयन में फ्री कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, तो इसका जो है इसकी वजह से इसका जो है एस्टेरिफिकेशन हो जाता है, चूँकि आयन थर्ड में अभिक्रिया में भाग ये जो है आयन थर्ड जो है अभिक्रिया में भाग लेगा और जो है जो इक्विलिब्रियम जो है वो लेफ़्ट साइड डिस्प्लेस हो जाएगा और जो कंप्लीट अमीनो एसिड आयन जो है वो थर्ड में परिवर्तित रहेगा। तो इस वजह से इसका जो है ये इस तरह की रिएक्शन शो करेगा। इस प्रकार जो अमीनो एसिड्स में अमीनो एसिड्स के एसिटाइलेशन के समय क्या होगा कि जो सेकंड जो है एसिटाइलेशन में क्या होगा कि सेकंड वाला जो है ये रिएक्शन में भाग लेगा, है ना? और जैसे जैसे अभिक्रिया पूरी होगी तो इक्विलिब्रियम जो है वो राइट साइड जो है वो डिस्प्लेस हो जाएगा। तो क्या होता है कि एसिटाइलेशन की क्रिया तब तक चलती रहेगी जब तक कि पूरा जो अमीनो एसिड है वो समाप्त नहीं हो जाता। तो ये जो है इन तीन आयंस के बीच में इस प्रकार से जो है ये इक्विलिब्रियम स्थापित रहता है। ठीक है? तो इससे आपको क्या समझ में आया कि जैसे जब इसमें जो है कार्बोक्सिलिक जो ग्रुप है वो फ्री कार्बोक्सिलिक ग्रुप है। तो क्या होगा कि जब एस्टेरिफिकेशन होगा तो क्योंकि चूँकि आयन थर्ड अभिक्रिया में भाग लेगा तो जो सामने जो है, जो इक्विलिब्रियम जो है वो बाईं ओर शिफ्ट हो जाएगा और जब तक पूरा अमीनो एसिड जो है जो आयन जो थर्ड में परिवर्तित नहीं हो जाता तब तक ये अभिक्रिया चलती रहेगी। इस प्रकार इस केस में भी यही होगा। तो इस तरह से जो है सारी रिएक्शंस जो इनके जो ज्विटर आयन पर जो है वो बेस्ड रहती हैं। तो स्टूडेंट्स आपने जो है आज ये अमीनो एसिड्स के AMINO ACIDS की जो एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है ये कि ये जो इनकी इंटरनल रिएक्शन की वजह से जो एक इंटरनल सॉल्ट बनता है जिसे कि हम ज्विटर आयन कहते हैं, एक डाइपोलर आयन बनता है जिसे कि हम ज्विटर आयन कहते हैं, उसको हम एम्फोलिटिक आयन भी कहते हैं। तो उस आयन की वजह से इसका सारा जो बिहेवियर है वो इस आयन की वजह से होता है। तो स्टूडेंट्स ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है इस चैप्टर का, तो जो कि एग्जाम्स में काफ़ी फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है। तो ये आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए और आपका अच्छे से तैयार होना चाहिए। तो I hope student से आपको अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you very much.